हल्जी काठी राजबू स्माज के अध्यक्स भाई मोहन सिंग जी मेरे बड़े बाई कूक सिंग जी शूरज सिंग जी मासबा के अध्यक्स भाई चंदन सिंग जी परमार जो नेता जी के नाम से हूं मेरे दोस्त और लाल सिंग जी वाध्यक्स उपाध्यक्स संकर सिंग जी ख तो आगे इसके लिए आप लोग गल्ती देगा लेंगे कहते हैं कि देखो यह हार और जीत की लड़ाई जब से यह स्रस्टी की रचना हुई यह तभी से चलती आ रही है अगर हाँ जीत की लड़ाई नहीं नहीं कोई काम करे कोई गिरता है तो उटने के लिए फिर कोशिस करता है तो यह कोशिस ही अपनी जिन्दगी है कहने का मतलब तो कि एक शायर में कहा है कि जीत उसी को मिली है जीत उसी को मिली है हार से जो जम कर लगा है आज जीत हारा है वो कल जरूर जीतेगा और एक आपके आशिरवास से, सबके आशिरवास से, मैं एक 32 का थोड़ा सा मतलो ग्यान सीका हूँ जो एक बोक्षबत बोलूँगा आपको मेरे पास लोग आते हैं कि माराज मेरा भागय कैसे बदलेगा तो मैं यह कहता हूँ कि तो भूत और भविश्य की चिंता छोड़ दे भूत जो गया वो बिता हुआ कल और आने वाला कल की चिंता नहीं करना है तो आज की चिंता कर वरतमान को सुदार भूत और भविश्य दोनों सुदार जाएगा इसके लिए मुझा यह कहके मेरा भाणी को विराम करो के भारत मता की इसके आगे स्री सगन सिंग